अगर आप Bandhan bank se loan लेना चाहते हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। video में आगे बात करेंगे, अगर आप Bandhan bank se personal loan लेते हैं तो आपको कितना इंटरेस्ट बैंक को देना होगा, क्या-क्या फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स बैंक को देने होंगे। video बहुत इंपॉर्टेंट है, video को एंड तक वॉच कर लेना। बट उससे पहले video को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलें video शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप आज के टाइम में Bandhan bank se personal loan लेते हैं तो आपकी मिनिमम एज 18 इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 70 इयर्स होनी चाहिए। Bandhan bank की तरफ से personal loan लेने पर मिनिमम 11% का इंटरेस्ट बैंक को देना होगा। मैक्सिमम इंटरेस्ट डिपेंड करता है आपकी एलिजिबिलिटी क्या है। चलें नेक्स्ट बात करते हैं, Bandhan bank से आप मिनिमम पचास हज़ार का personal loan ले सकते हैं। मैक्सिमम लोन की बात करें, आप बैंक से मैक्सिमम 15 लाख तक का लोन ले सकते हैं। लोन वापस करने के लिए बैंक की तरफ से मैक्सिमम 5 साल का टाइम दिया जाता है ताकि आप अपना लोन बैंक को वापस कर सकें। अगर प्रोसेसिंग फीस की बात करें, Bandhan bank की तरफ से personal loan लेने पर मिनिमम 1% का प्रोसेसिंग फीस देना होगा। चलें नेक्स्ट बात करते हैं, कौन-कौन लोग आज के टाइम में Bandhan bank se personal loan ले सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आपकी सरकारी नौकरी है या फिर आप किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं, आपका प्राइवेट जॉब है, तो आप Bandhan bank में personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने पर आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, बिजनेसमैन हैं, आपका कोई बिजनेस है या फिर आपकी अच्छी इनकम है, तब भी आप Bandhan bank में personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने पर आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप किसी भी बैंक के कस्टमर हैं और बैंकों के fixed deposit, recurring deposit, senior citizen saving scheme, PPF scheme या फिर किसी भी लोन के बारे में फुल video चाहते हैं, फुल इंफॉर्मेशन चाहते हैं, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको हर बैंक का video मिल जाएगा और आने वाले टाइम में मिलता रहेगा। चलें बात करते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको बैंक को देने होंगे।
आपको अपना आईडी प्रूफ, रेजिडेंट प्रूफ बैंक को देना होगा। आईडी प्रूफ में आपका Aadhaar card, voter ID, PAN card, driving licence, इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आपको अपना आईडी प्रूफ बैंक को देना होगा। साथ में रेजिडेंट प्रूफ बैंक को देना होगा। अपनी income proof, salary slip, bank account statement bank को देने होंगे। याद रहे, अगर आप फॉर्मेलिटीज़ पूरी करते हैं आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। अगर आप फॉर्मेलिटीज़ पूरी नहीं करते हैं आपका लोन।